और वहीं नागपुर में सोमवार को एक 19 साल की लड़की के गैंगरेप की शिकायत 6 घंटे के भीतर फर्जी साबित हुई है और पुलिस ने लड़की की निशानदेही पर शहर के तकरीबन 100 सीसीटीवी कैमरे खंगाल डाले और 1000 से अधिक पुलिसकर्मियों को आरोपियों की तलाश में काम पर लगा दिया था। लेकिन जैसे जैसे वक्त बीतता गया वैसे वैसे पता चला कि लड़की ने सामूहिक दुष्कर्म का झूठा मामला दर्ज करवाया है। और नागपुर के पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने बताया कि लड़की खुद सोमवार की सुबह 9 बजे नागपुर के बर्डी मेन रोड पर बस से उतरी और कुछ देर यहीं घूमने के बाद चिखली एरिया में पहुंची, जहां उसने अपने साथ हुए गैंगरेप की झूठी शिकायत कलमना थाने में दर्ज करवाई और शहर के मुख्य इलाके में हुई दिन दहाड़े हुई इस घटना से पुलिस विभाग में भी हड़कंप मच गया था। और लड़की के साथ अपहरण और सामूहिक दुष्कर्म की शिकायत की वजह सुनकर पुलिस भी सकते में आ गई थी और जांच में जुट गई। लेकिन मेडिकल रिपोर्ट और बाकी जानकारी के आधार पर यह पता चला कि लड़की के साथ कुछ नहीं हुआ और घर के व्यक्तिगत कारणों के चलते इस तरह की झूठी कहानी बनाई गई है और पुलिस के साथ साथ घर वालों को भी गुमराह किया गया था। और पुलिस जांच में पता चला कि लड़की को अपने बॉयफ्रेंड से साथ शादी करनी थी और जिसका विरोध उसके घर वाले कर रहे थे और लड़की ने सोचा कि अगर दुष्कर्म की शिकायत हो जाए तो घर वाले प्रेमी संग शादी के लिए राजी हो जाएंगे, इसलिए उसने पूरा ड्रामा रचा। और पुलिस आयुक्त ने कहा कि वो इस मामले की गंभीरता से जांच कर रहे थे। वहीं छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा में सरपंच की हत्या मामले में पुलिस ने 7 आरोपियों को गिरफ्तार किया और आरोपियों ने फसल काटने के विवाद पर बीते रविवार को ग्राम बुतवा के सरपंच की पीट पीट कर हत्या कर दी थी और वहां से फरार हो गए थे। गिरफ्तार आरोपियों को मारपीट और हत्या सहित कई धाराओं में मामला दर्ज कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया, जबकि अभी भी कई आरोपी पुलिस की गिरफ्त से बाहर बताए जा रहे हैं। बहरहाल पुलिस फरार आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। दरअसल पूरा मामला मालखरौदा थाना क्षेत्र की ग्राम पंचायत भूतुआ का है और बीते 12 दिसंबर को सरपंच द्वारिका प्रसाद चंद्रा गांव के कुछ अवैध कब्जाधारियों को फसल काटने से रोक रहे थे और इसी दौरान अवैध कब्जाधारी करीब 10 से 15 लोगों ने लाठी डंडे से उन पर हमला कर दिया और अधमरी हालत में उन्हें वहां छोड़कर फरार हो गए और गंभीर रूप से चोट लगने के कारण सरपंच द्वारका प्रसाद चंद्रा के अस्पताल ले जाते समय रास्ते में ही मौत हो गई और काम कर दिया था और धरने पर बैठ गए थे। सरपंच संघ के सदस्यों और ग्रामीणों का कहना था कि तहसीलदार और 112 की टीम की लापरवाही के चलते ये घटना हुई है और उन लोगों की मांग थी कि जब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होती, दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं की जाती, तब तक वो इसी प्रकार चक्का जाम पर बैठे रहेंगे।
और वहीं ग्वालियर के माधवगंज इलाके में रहने वाले एक युवक ने कुछ लोगों पर अपनी पत्नी को सेक्स रैकेट में धकेलने का आरोप लगाया और युवक ने बाकायदा अपनी पत्नी के अश्लील वीडियो के स्क्रीनशॉट भी पुलिस को दिए और युवक का कहना है कि वो स्थानीय थाना प्रभारी से लेकर डीजीपी और स्थानीय मंत्री से लेकर देश के गृह मंत्री तक को ये शिकायत भेज चुका है, लेकिन अब तक गोरख धंधा करने वाले आरोपियों पर कार्रवाई नहीं की गई। और युवक ने पुलिस को इसके सबूत भी दिए कि उसकी पत्नी सेक्स रैकेट में शामिल है और वहीं अश्लील वीडियो भी बनाती है। दरअसल एसपी के पास शिकायत लेकर पहुँचे युवक ने पुलिस को आवेदन दिया है और जिसमें उसने बताया कि कंपू इलाके में रंधावा और नर्मदा के घर उसकी पत्नी झाड़ू पोछा का काम करती थी और यहाँ वीरेंद्र गुप्ता नाम के व्यक्ति का सेक्स रैकेट संचालित करता है और इन लोगों ने उसकी कमजोर आर्थिक हालत का फायदा उठाते हुए उन लोगों ने पत्नी को सेक्स रैकेट में शामिल होने का लालच दिया और पत्नी उनकी बातों में आ गई और अब देह व्यापार करती है और उनके साथ मिलकर अश्लील वीडियो भी बनाती है। आज के क्राइम सीन में इतना ही और फिर मुलाकात होगी क्राइम की कुछ चौंका देने वाली वारदातों के साथ और हमारी नजरों से नहीं बच पाएगा कोई भी अपराध, चाहे नेता हो या फिर आम इंसान, हर अपराध का होगा पर्दाफाश। और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Aaryaa News के साथ।